हेलो दोस्तों स्वागत है मेरा एक नया ब्लोग में तो अभी चल रहा है पीएड का एडमीशन और जिस जिसका भी कांती देवी टीचर्स ट्रेनिक कॉलेज में नेम आया है कॉंसलिंग के बाद तो वो सब का भी होड़ा है फस्ट रॉन का एडमीशन तो हम जा रहे हैं अभी कॉलेज पे और पता करते हैं कि कि लग रहा है और कैसे जाते कॉलेज पर आपको सब कुछ इस वीडियो में दिखाएंगे तो आप वीडियो को सुरू से लाश तक देखें निकल गए हम कॉलेज के लिए तो सब से पहले हम कॉलेज के रास्ते में पंचमुकी हर्मान जी को सब्सक्राइब कर देखेंगे हम पहुंच गया है दानापूर एस्टेशन और इधर से मिलेगा ऑटो यह देख रहे हैं यह ही है दानापूर एस्टेशन और यहां चली आगे से लेते ऑटो फुट पलाजा के पास और लेकर अब हम आगे बढ़ते हैं इस मोर पर उतरने के इसके जस्ट आगे से देखें एक रूट है जो दरियापूर के तरफ जाती है तो चलिए इस रोड में आगे बढ़ते हैं तो उस मोर से थोड़ा आगे बढ़ोगे तो रूट के जस्ट नीचे से दिखने लगेगा आपको कॉलेज जो की पूरी है खेत के अंदर तक की वाई सहाल इतना गर्मी है अभी क्या ही बोले इतना जयदा अंदर से लग रहा सोचे कितना बुरा लगता है इतना गर्मी यह लग रहा है माथा फट के बाहर आ जाएगा सोचिए थोरा तो दया दिखा दो यार देख रहे हैं आख से आसु आ रहा है घर्मी के वज़े से धूप के वज़े से तो बस थोरा ही दूर है आप बाकी यह देखिए मेरे पीछे आप यह ही है वह कॉलेज जहां पर हम आपको लेके जा रहे हैं कांती देवी टीचे ट्रेनिंग कॉलेज इस तो एक दम पूरा खेत में है खेत खलियानी देख रहे हैं चार तरव पूरा खेत खलियान है पहले इधर से रास्ता था अब लेकिन अब जो है सुबंध हो करके थोड़े दाएं बाएं रास्ता हो गया लेकिन क्या ही फरक परता है रास्ता के दुरों से हो जाना तो मंजिल के पास ही है न चलिए अब हम कुछी छण में पहुंचेंगे कांती देवी कॉलेज और दिखाएंगे वहां तो यही है कॉलेज आप देखिए पढ़िए क्या नाम है कांती देवी टीचर ट्रेन के तरफ आना पड़ेगा फिर आप कॉलेज के केंपस में पहुंच जाएगा तो पहुंचने का बात भाइया चलते हैं अब कॉलेज के अंदर ऑफिस में तई देखिए यह है आपका वेटिंग हॉल जहां पर परतिक्षा कर सकते हैं तो अभी अभी हो रहा हैं बताए थे कि बीड का एडमीशन तो यह देखिए आप क्या क्या डेकुमेंट्स लग रहा है वह आपको यहां नोटिस बूट करके चिपका हुआ है इसमें आप पढ़के डेकुमेंट्स लेके एडमीशन कर चलिए अप ग्रॉंड में चलते हैं यह देखिए यहां होता है जंडो तोलन और पंद्र अगश्च अब जंवनी में यहां जंडो तोलन होता है यह वेटिंग हॉल इसेप्सन हॉल जहां पर आप इंक्वाइडी ले सकते हैं तो अभी हम जाएंगे ऑफिस और बात करेंगे तो ऑफिस में इंक्वाइडी के बाद भी के बारें बताएं कि एक लाग सब जहां होता है इस कॉलेज में पढ़ाई भी तो अगर कोई चाहते हो कि मैं क्लास भी करू तो आकर के जरूर कलास कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बाई पढ़ाई करो मन लगा के तब तो टीचर बनोंगे तो यह सब देख रहे हो सारा क्लास रूम है इस तरह से जो है सो जादा से जादा से एर करो खता बाई बाई टाटा